राधे राधे एवरिवन आप सभी को राधा अस्टमी की बहुत बहुत शुब कामनाई फ्रेंड्स आज की वीडियो में मैं आपको राधा अस्टमी के वरत की बहुती सरल पूजा विथी बताऊंगे वरत कैसे करना है, कब खोलना है, क्या खाना है, यह संपूर्ण जानकारी आपको आज की वीडियो में मिलेगी। तो देखे, भादरपद महा के शुकल पक्स में आने वाली अस्टमी तिथी को राधास्टमी के रूप में मनाया जाता है। जैसे जनमास्टमी का वरत किया जाता है, उसी तरह से राधास्टमी का भी वरत किया जाता है। और एक हजार पवित्र नदियों में सनान करने का फल भी हमें राधास्टमी का एक वरत करने से प्राप्त हो सकता है। तो ये मोका तो हाथ से जाने नहीं देना चाहिए, राधास्टमी का वरता आप जरूर करना। अभी देखे राधास्टमी की पूजा दोपेर में बारा बजे की जाएगी, तो इस साल राधास्टमी 23 सितंबर की है, तो 23 सितंबर को दोपेर में बारा बजे हम राधास्टमी की पूजा करेंगे, मंदिर वगरा में सुबै चार बजे मंगला आर्ति की टाइम पर पूजा कर लिए उसमें हल्दी सुपारी सिक्का फूल चावल पांच हो चीज नी ने डाल दीयीए तक क भर लिया है अब इसमें पंच पल्लों लगा लगा लिए के दिन कलफ की स्थापना करना थे लिता तो कलफ की में जरूर करले इसके बाद आप चोकी को सजा सकते हैं मेरे पार जब टाइम नहीं होता है सजाने का तो मैं यह फूल बंगला लगा देती हूँ क्योंकि यहां पर हम भगवान श्री कृष्टरा राधा जी की फोटो या मुर्थी जो भी सहरूप आप आपके पास है उन्हें आप विराज्मान कर लें भगवान्ष्री begitu है और राधा एक ही है आगर आपके-बास लडu गोपाल जी है तो अब लड़ू गोपाल जी पास भगवान्ष्री राधा के रूपर सकते हैं। अपने की चोकी हमने लगा ली है, स्थापना हमने कर ली है, इसके बाद हम पूजा शुरू करेंगे, तो सबसे पहले तो कलश की ओपर जो दिया हमने रखा है उसको हम जलाएंगे, दीपक जलाने के बाद भुगवान गनेज जी से प्रातना करेंगे कि हमारी पूजा को निर् समर्पित करेंगे, जो कलश है, कलश की कंट पर हमने पहले ही मोली बान दी थी, अभी हम राधारानी को चुन्डरी समर्पित करेंगे, तो लाल रंकी चुन्डरी आप राधारानी को जरूर समर्पित करें, उसके साथ ही हम तिलक कर देंगे, हल्दी से, रोली से, चंदन से, आप राधारानी को भगवान श्री किर्शन जी को तिलग करें इसके साथ ही आप कलस को और दिये को भी जरूर से तिलग करें तिलग करने के बाद फिर हम अक्षत समर्पित कर देंगे और उसके बाद फिर हम राधारानी को सुहाग का सामान जरूर समर्पित करेंगे आप जीतना भी सामान हो सके उतना समर्पित कर सकते हैं आप सोला सिंगार, पांच चीजे, साथ चीजे, दो चीजे कितनी वी सुहा की जरूर समर्पित करें उसके बाद हम फूल समर्पित कर देंगे तो जो भी फूल आपको मिल जाएं इसके साथ ही कुछ भी मीठा आपने घर पे जरूर नाएं जैसे जब भी हमारे घर पे किसी का बर्थड़े होता है तो मीठा बनता है तो अच्छे-च्छे पकवान बना के आप राधारानी भगवान श्रीकिष्ण जी को भोग समर्पित करें इस दिन बहुत से लोग 56 भोग भी समर्पित करते हैं तो आप चाहें तो आप 56 भोग भी लगा सकते हैं कोई भी रीतूफल आप समर्पित कर सकते हैं भोग में भोग समर्पित करने के बाद हाज जोड़कर भोग स्विकार करने के लिए बगवान से प्रातना करेंगे, इसके बाद हमें नियुच्छावर करनी है, तो देखिए जितनी भी आपकी शर्दा है, जितना सामर्थ है, उतनी आप नियुच्छावर करें, शात बार ऐसे भगवान श्री किष्न राधारानी के उपर से हम ये जो पैसे हमने लिए हैं, वो इसके बाद हम कथा सुनेंगे तो एक लोटा जल मैंने ले लिया है, हाथ में मैंने फूल ले लिये है, अब हम राधा आस्टमी की वरत कथा सुनेंगे, राधा आस्टमी की वरत कथा का वीडियो आपको मेरे चैनल पर मिल जाएगा, लिंक में आपको डिस्क्रिप्शन में दे जला सकते हैं, पहले गनेश जी के आरती करनी है, उसके बाद हम राधा कृषिन जी के आरती करेंगे, बहुत ही प्रेम पूरो का आरती करने के बाद, हाज जोड कर पूजा मेरे हिकमियों के लिए समाय आचना करेंगे, और अपनुमनों कामनाओं को पूण करने के लिए प्र उटा है वो सुर्य देवता को अरग दे देंगे जो भी भोग परशाद हमने चढ़ाया है वो सभी भक्तिजनों में सभी परिवार के सदश्यों में हम परसाद सवरू बांट देंगे अब देखिए वरत अगर आपने 12 बजे तक कई किया जाता है उसके बाद वरत का पार्ण क कर सकते हैं और जो भी हमने सिंगार का सामान समर्पित किया है वो राधारानी के आसिरवाद के रूप में आप उसको यूच कर सकते हैं तो इस तरह से हम चोकी उठा देंगे फ्रेंस राधा अस्टमी का वरत तीन तरह से किया जाता है इसका वीडियो भी मैंने चैनल पर जाएगा कि तीनो तरह से किस तरह से राधारानी का वरत करते हैं वैसे यहां पर मैं शॉट में आपको बता देती हें कि कुछ लोग Todakti के दिन वरत करते हैं और अस्टमी के दिन सुबह चार बजे मंगला आरती करके और फिर वरत खोलते हैं कुछ लोग पूरे दिन का वरत करते हैं राधा अस्टमी के दिन सुबह से राध तक का वरत करते हैं राध को चंद्रमा को आरक दे के वरत खोलते हैं और ज्यादातर पर है कि आप वरत कैसे करना चाहते हैं हमारे यहां पर दोपेहर बारा बजे तक का यही व्रत किया जाता है इस वरत में सुभे आप पूझा करेंगे नर्मल जैसे घर में रोजाना पूझा करते हैं उसके बाद आप चाय पानी पी सकते हैं और क्या चाहिए 12 आप बज़े की हो वीडियो अगर आपके लिए थोड़ी बहुत भी यूजफुल हो तो प्लीज प्लीज वीडियो को लाइक कर देना और हम है लाए घर में तीज तोहर कैसे करते हैं देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लेना राधे राधे